साथियों, आज दुनिया नए वल ओर्डर की तरफ बढ़ रही है। भारत का सामर्थ और भारत की भूमी का बहुत तेजी से बदल रही है। भारत इत समय जी ट्विंटी का प्रसिडेंट है। पहली बार किसी देश की प्रसिडेंट्री में ऐसा हो रहा है जब उस देश के कौने कौने में दोसों से जादा बैठके हो रही है। पूरा जी ट्विंटी समोग भारत के सामर्थ को देख रहा है। उससे मंत्र मुग्द है। क्लाइमेट चेंज हो, ग्लोबल सप्लाइचेन हो, आतंकवाद हो, कट्रवाद हो, हर चुनोती से निपट्ने में भारत का अनुभव, भारत का प्रयास, दुनिया के लिए मददगार साबित हो रहा है। भारत कहता है, एकमसत्विप्राब अउधावदन्ति, यानि सत्य एक ही है, उसको व्यक्त करने के तरीके अलग-अलग हो सकते हैं। भारत कहता है, आत्मवत्सर्वभूतेशु, यानि जो करुणा, जो आत्मियता हम अपने लिए दिखाते हैं, वही हमें दूसरों को भी दिखानी चाहिए। भारत कहता है, संगच्छत द्वम, संवदत द्वम, संवो मनांसी जानता। यानि हम सब एक साथ चले, एक साथ बोले, हमारे मन एक हो। और भारत कहता है, वसुधेव कुटुम कम। यानि पूरा विश्व एक परिवार है, इसी भावना को लेकर, हम एक बहतर समाज, एक बहतर दुनिया का निर्माण कर सकते हैं। इसी भावना के साथ, भारत और फ्रांस, 21 सदी की अनेक चुनोतियों से निपट रहे हैं। इसलिए, इस एहम समय में, फ्रांस भारत के बीच की स्ट्रेटेजिक पार्टर्शिप का महत्व और ज्यादा बढ़ गया है। और आप जानते हैं कि भारत फ्रांस की स्ट्रेटेजिक को कौन लगातार बजबूत कर रहा है। कौन इसे बजबूत कर रहा है। कौन कर रहा है। कौन कर रहा है। कौन दोनों देशों के समंदों को नय आयाम दे रहा है। आपका जवाब सही नहीं है। यह मोदी नहीं कर रहा है। यह सब आप लोग कर रहे हैं। हमारा पीपल टू पीपल कनेक्ट। दोनों देशों को लोगों के बीच आपसी विश्वास इस साजेदारी का सबसे मजबूत आधार है। यहां नमस्ते फ्रांस फेस्टिवल होता है। तो भारत में लोग बॉंसों इंडिया का आनद उठाते हैं। हम दोनों देशों की हेरिटेज हो या हिस्ट्री। आर्ट हो या एस्थेटिक्स, क्राप्ट हो या क्रेटिविटी, कुजीन हो या कल्चर, फैशन हो या फिल्म। यह साथ हमें जोडते हैं। यह साथ हमें साथ लाते हैं। फ्रांस के फुटबॉल प्लेयर, फुटबॉलर, उनकी पुप्लेरिटी तो, आप इंडिया करके देखिए। किलियन मापे के जितने फ्रेंस फ्रांस में नहीं होंगे, उससे जादा वो भारत के युवाओं में सुपर हिट है। किलियन में सुपर हिए।